अपन बेसिक क्वेश्चन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, ये RS अग्रवाल सीरीज का, RS अग्रवाल सीरीज का पहला क्वेश्चन है, त्रिभुज का 36 ए एक्सरसाइज का। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, किसी त्रिभुज के तीनों कोणों का अनुपात दिया हुआ है। आपको पता है angle A plus angle B plus angle C जो होता है वो 180 डिग्री होता है। तो मैं इनको भी जोड़ लूंगा, सात तीन दस और दो बारह, बारह बराबर 180 डिग्री है, तो एक बराबर कितना हो जाएगा 180 बटे में बारह, बारह से कटेगा पंद्रह बार, पंद्रह डिग्री। एक का मान पंद्रह डिग्री है। सबसे बड़े कोण की बात की है, सबसे बड़ा कौन है, सात है, तो पंद्रह गुणा सात कर लूंगा, पंद्रह सत्ते कितना होता है एक सौ पाँच। तो आपका आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही आसान क्वेश्चन, बिल्कुल आसान क्वेश्चन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो में भी आपको क्या देखा देखा गया है, ये दिया गया है। अगर आपने मेरा अनुपात सही से पढ़ा है दोस्तों तो इसमें अनुपात में निकालना है आपको। आपको मैंने बताया था कि अगर टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी हो तो अगर मेरे को ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है तो क्या हो जाएगा, ये एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार हो जाएगा। तीनों का लसप लेंगे बारह आएगा, बारह में दो का भाग दिया छः, तीन का भाग दोगे चार और चार का भाग दोगे तो तीन, छः चार तीन आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो छः चार तीन ये लो आंसर है, बस कुछ करना ही नहीं है। बस आपको क्या करना है, पहले इसका विपरीत लिख लेना है। विपरीत क्या हो गया, ए अनुपात बी अनुपात सी जो दिया हुआ है इसका विपरीत क्या होगा, एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे <coughs> चार। अब दो तीन चार जो है इनका ले लो लसप, कितना आएगा, इनका लसप आया बारह। बारह को जब मैंने इससे गुणा किया, बारह को ही इससे गुणा किया और बारह को इससे गुणा किया, चार तीन बार, तीन से ये चार बार और दो से ये छह बार, तो छः चार तीन मेरा आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों। देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, देखिए ट्राइंगल एबीसी में यदि ये है, सेम सवाल है दोस्तों, फिर भी बता देता हूं। अच्छा इसमें कोण ए ही निकालना है, कोई बात नहीं। तो आपको पता है एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार अनुपात एक बटे छः होगा और बारह से जब इसको गुणा करोगे तो ये चार आएगा, बारह से जब इसको गुणा करोगे तो ये तीन आएगा और बारह से जब इसको गुणा करोगे तो ये दो आएगा। तो चार तीन सात और दो नौ, और नौ बराबर एक सौ अस्सी है दोस्तों, तो एक बराबर कितना आएगा बीस डिग्री। तो आपको पता है एंगल ए कितना है, एंगल ए है चार, तो चार को अगर बीस से गुणा करोगे इंटू बीस डिग्री करोगे तो कितना आएगा, अस्सी डिग्री आएगा। चार को करोगे तो आपका आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला सवाल, सवाल नंबर चार देखिए क्या है। किसी त्रिभुज में यदि angle A minus angle B बराबर चालीस है तथा angle B minus angle C दस है तो एंगल बी ज्ञात करें। ऐसे सवाल अक्सर दोस्तों आ, आप दो तीन तरीके से कर सकते हैं वैसे तो, लेकिन मेरा मानना है ऐसा सवाल जब भी आए आप ऑप्शन से ज़्यादा ट्राई करें। क्यों, आपको निकालना क्या है, एंगल बी, तो ये वाले मान किसके होंगे, ये कोण बी के होंगे। भाई जब कोण बी निकालना है तो उत्तर के क्या दिए होंगे, ये सब कोण बी होंगे, तो कोण बी में मान रख के देखते हैं अपन। अगर मैं इसमें कोण बी में यहां पे मान रखता हूं, मतलब कोण बी सी से बड़ा है, ये बात तो पता चल गई। अच्छा सी से कितना बड़ा है ये देखने के लिए पहला रखता हूं सत्तर डिग्री, सत्तर ये अगर 70 है, ये 60 होगा, तभी ये 10 डिग्री आएगा। जब ये 70 है तो यहां पे क्या होगा, 70 होगा, और सात चार ग्यारह मतलब 110 हो जाएगा। ए कितना आ जाएगा, 110। जब ये हो गया है तो ये 70 हो गया, तो 180 तो यही हो गया, मतलब ये वाला ऑप्शन तो पहले ही गलत हो गया दोस्तों। ये बात समझ में आ गई, क्योंकि दो ही कोणों के मान 180 हो गए। अब <clears throat> मेरे को बताया जब 70 बड़ा हो रहा है तो 80 तो हो ही नहीं सकता, जब 70 नहीं है तो 80 तो पॉसिबल ही नहीं है। अब इससे छोटे की बात करते हैं, पहले अपन 50 ट्राई करते हैं। अगर मैं इसको लेता हूं एंगल बी को 50, तो ये 90 माइनस 50 बराबर 40 हो जाएगा। ठीक है, तो एक तो हो गया ए 90 हो गया और ये 50 हो गया। अब मेरे को क्या चाहिए, सी कितना चाहिए, 40, तो बी 50 लूंगा, माइनस में 40 होगा तो कितना होगा, 10। बिल्कुल सही है, ये 40 और ये 180। आपका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। सॉरी दोस्तों, तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, इस वजह से हो सकता है आपको वीडियो में दिक्कत आए वॉल्यूम में, तो आप देख लीजिएगा, थोड़ा कॉपरेट कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपका आंसर आपने देखा कैसे इजी वे में आ गया, ऑप्शन से आप इजी वे में निकाल सकते हैं। अदरवाइज आपको पूरा angle A minus angle B मतलब पूरा सॉल्व करना पड़ता है, इक्वेशन लिख के इतना टाइम नहीं होता है परीक्षा में दोस्तों। चलते देखते हैं question number five. Question number five देखिए क्या है, एंगल ए और एंगल बी 45 डिग्री है, दोनों का अंतर बी और सी का अंतर 30 है, तो ए और बी का योग बताएं। अब सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि अपन सबसे पहले ले लेते हैं 150 को लेते हैं। 150 ऑप्शन में क्या निकालना है अपन को, अपन को इन दोनों का योग निकालना है। जब इन दोनों का योग निकालना है, एक चीज यहां से सम, मुझे पता चल गई है कि ये 5 आ रहा है पीछे, इसमें क्या आ रहा है, 0 आ रहा है। जब इन दोनों का अंतर में 0 है, इन दोनों के अंतर में 5 है, तो इसमें से कोई एंगल जो कोण है उसका भी इकाई अंक 5 होगा। ये बात मुझे यहां से पता चल गई, मतलब ये शून्य नहीं होगा, होगा तो ऑप्शन नंबर या तो ये है, या तो ये है, या तो ये। एक ऑप्शन तो पहले ही काट दिया मैंने। क्यों काट दिया, मुझे पता चला यहाँ 5 है, मतलब कोई दो कोण है जिनमें 5 आएगा। यहाँ पे हो सकता है कि 5 वाला नहीं हो, लेकिन यहाँ वाला जरूर हो सकता होगा, तभी पीछे 5 आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। ये कभी भी ये ध्यान रखें दोस्तों। अंतर की बात कर रहा हूं मैं, जोड़ की बात नहीं कर रहा हूं। जोड़ में अलग हो सकता है, जोड़ में कैसे करना है वो जोड़ के टाइम में बताऊंगा मैं आपको। अभी अंतर में ध्यान रखें कि अगर इसमें इकाई अंक में 5 है अंतर के अंदर, तो यहाँ पे भी 5 आएगा, उत्तर में भी 5 होगा। अब मैं रखता हूँ 155। मैंने क्या किया, ये एंगल ए प्लस बी, इसने कहा angle A plus angle B बराबर क्या है 155, और angle A minus angle B दिया हुआ है 45 दोस्तों। ठीक है, तो बी से बी कट जाएगा, टू ए बराबर जो है ये हो जाएगा 200 दोस्तों। तो 2 से ये जाएगा 100, ए अगर 100 है अगर ए 100 है तो आप क्या करेंगे, 100 में से कितना घटाऊं कि 45 आ जाए, 45 घटा देते हैं तो ए तो बराबर कितना आ गया, 100 आ गया। बी कितना हो जाएगा दोस्तों, ये बी ले लेता हूं मैं, 45 घटा लेते हैं 100 में से तो ये हो जाएगा 55, ठीक है। जब ये 55 है और ये 45 है तो सी कितना बचेगा, आपको पता है कि 180 होता है तो ये हो गया 25 डिग्री। तो अब माइनस करूंगा 55 में से 25, क्या 30 आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। मेरा आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी, पहला ही ऑप्शन मेरा राइट हो गया। अब अगर आप 145 लेते तो ये अंतर कभी नहीं आता दोस्तों, आप करके देखिएगा, 145 लेके देखिएगा, आप 135 भी लेके देखिएगा। मैंने डायरेक्ट ले लिया है तो आप ये समझिएगा, अपन ऑप्शन से ही करेंगे ऐसे सवाल को, आप मेथड में ना घुसे नहीं तो टाइम लग जाएगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए दोस्तों क्या दिया इसने, एंगल ए प्लस में एंगल बी बराबर 108। अच्छा, जब भी प्लस का हो तो अपन को क्या करना है ये भी बता देता हूं। ये 130 डिग्री, अगर मैं इसको जोड़ देता हूं, आपको पता है angle A plus angle B plus angle C और प्लस एक बार और एंगल बी तो है, ये 200 और 38 हो गया। तो जब आपको पता है ये तीनों 180 होते हैं तो एंगल बी यहाँ से निकल के आ जाएगा, तो माइनस कर लेता हूं मैं 180, कितना आएगा 8, 13 में से 8 गएंगे 5, अट्ठावन आ गया। कौन आया ये एंगल बी जो है वो 58 आया है। आपको पता है एंगल बी 58 है तो इसमें से अट्ठावन घटाई दो ना, कहानी खत्म। 10 में से 8 गए 2, यहाँ कितने बचे 12, 12 में से 5 गए 7, 72 आपका आंसर। 72 कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप थोड़ा एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएगा। सातवां भी सेम क्वेश्चन है, ए प्लस बी दिया हुआ है और बी और सी 115 है। पता है आपको ए बी और सी, तो एक बी ज्यादा है तो कितना ज्यादा है 125, तो ये 100 तो ये चले गए, 120 घटा लो 60 बचे, 60 में से 55 बचे, 55 इसमें से घटाने हैं तो 15 तो ये चले गए, 60, तो एंगल बी जो है वो कितना आ गया 60 डिग्री आ गया। जब एंगल बी 60 आ गया तो 60 इसमें से घटा लो कितना आ गया 55, भाई 60 इसमें से घटाएंगे तो कितना आएगा 55 आएगा, तो एंगल सी कितना आ गया 55 आ गया, और इन दोनों का टोटल कितना आ गया 60 और 55, ये 5 और ये 115 दोस्तों, सॉरी यहाँ अपन ने कहीं गलती की है टोटल में, वापस देख लीजिए। एंगल ए और बी की सम कितना 125 है और बी और सी, तो ये हो जाएगा angle A plus angle B plus angle B plus angle C बराबर 180, सॉरी 125 प्लस में 115, कितने हो गए ये हो गए 15 40 और 240, 240 में से 180 गए, कितने बचे 0, 14 में से 8 गए, 14 में से 8 गए 6, ये 60, कितने बच गए 60 बच गए।
जब 60 बच गए तो मैं एंगल बी कितने का हो गया, 60 का हो गया। ये तो अपन ने सही निकाला था। जब एंगल बी 60 का है तो ए कितने का, अपन को क्या बी प्लस सी चाहिए ना, बी प्लस सी तो ऑलरेडी दिया हुआ है, यहाँ कुछ गलती हुई है दोस्तों, इसमें गलती हुई है, ये ध्यान रखने। क्वेश्चन में कहीं ना कहीं मिसप्रिंट है दोस्तों, मुझे पता नहीं है कहाँ मिसप्रिंट है, लेकिन क्योंकि already angle B plus C तो दे रखा है, फिर क्या पूछ रहे हैं, इसने एंगल ए प्लस बी पूछा होगा, तो angle A plus angle B पूछा होगा। अगर ये 60 डिग्री है तो 100 में से 60 गए, कितना बचा, 100 में से 125 में से 60 गए तो हो गया ये पैंसठ, सिक्सटी फाइव, तो ये हो जाएगा एक सौ और पच्चीस। ये भी आंसर में नहीं है दोस्तों, इट मीन्स इस क्वेश्चन में मिस्टेक है दोस्तों, चेक करिएगा आप, लेकिन मेथड वही है, आप मेथड को करिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या दिया हुआ है दोस्तों, देखिए इसने कहा है, ये माइनस नहीं है दोस्तों, यहाँ पे इक्वल्स टू है, ये देखिए मिसप्रिंट इसको कहते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसने कहा two A equals to three B है, यहाँ से ए अपॉन बी निकालूंगा तो कितना आएगा, ये आ जाएगा थ्री अपॉन टू। यहाँ से अगर मैं बी अपॉन सी निकालूंगा तो फाइव अपॉन फोर। इसने पूछा है ए बी सी तीनों बताओ, आपको पता है बी यहाँ पे कितना है, पाँच है, यहाँ पे कितना है, दो है, दो अलग अलग कैसे हो सकते हैं, इसको पाँच से गुणा कर दो, इसको दो से कर दो तो ये भी दो से हो जाएगा और ये भी पाँच से हो जाएगा, तो पाँच तीरी कितना होता है पंद्रह, अनुपात पाँच दूनी दस, अनुपात चार दूनी आठ, आपका आंसर आ गया पंद्रह दस आठ, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। ये मेरा, अगर आपने अनुपात वाला पार्ट सही से पढ़ा होगा तो आपको एक सेकंड में समझ में आ जाएगा, अगर आपको नहीं समझ में आया ये सवाल तो आप अनुपात पूरा देखें मेरा, उसमें आपको पता चलेगा कहाँ से आ रहा है। ये देखिए, एक त्रिभुज के दो कोणों का योग 116 डिग्री है, कोई भी दो कोण ले लेते हैं, 116, angle A plus angle B बराबर क्या है 116। अच्छा, angle A minus angle B बराबर कितना दिया हुआ है 24, कितना दिया हुआ है 24। तो जब ये 24 है तो ये तो कट जाएंगे, तो दो ए बराबर कितना हो जाएगा 16 और 24 कितने होते हैं 20 और 20 40, तो ये 140, तो ए कितना आ गया, ए आ गया 70। जब ए 70 आ गया दोस्तों तो दूसरा कितना हो जाएगा, आपको खुद को पता है, एक ए 70 है तो ए 70 आने, मैं यहाँ पे 70 रख देता हूँ, इसको उधर भेज देता हूँ, तो 30 और 16 मतलब 46, तो बी कितना आ गया 46, तो 70 और 116 हो गए, तो आंसर कि, कितना बचा 180 में से 116 घटाओगे दोस्तों तो आ जाएगा, जब 6 है पीछे तो पीछे 4 आएगा, क्योंकि 6 और 4 10 होते हैं तभी तो जीरो आता है, तो पीछे 4 वाला ऑप्शन। इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट भी कर सकते थे, कुछ नहीं करना था आपको, 4 वाला ऑप्शन देखना था। कैसे, देखो इसने कहा दो कोणों का योग तो है वो 6 वाला है, तो उत्तर वाला जो जो भी पीछे कोण आएगा उसमें पीछे इकाई अंक 4 आएगा। क्यों आएगा, 6 और 4 जुड़ेगा तभी तो 180 का शून्य आएगा, ये शून्य कहाँ से लाओगे, 6 और 4 जुड़ेगा तभी तो आएगा, तो 6 दे रखा है पहले से तो 4 आएगा, तो 4 वाला एक ही ऑप्शन था बी, एक सेकंड में आंसर लगाना था आपको और आगे बढ़ जाना था। ये प्रैक्टिस से दिखने लगेंगे दोस्तों, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे ये चीजें आपके सामने आएगी दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। एक त्रिभुज के दो कोण बराबर है, उसने कहा कि एंगल ए जो है वो बराबर है एंगल बी के, तो इसको ये भी क्या हो जाएगा, two angle A, two A हो गया, टू ए प्लस तीसरा कोण इन दोनों में से प्रत्येक से अट्ठारह अधिक है, तो ये ए प्लस अट्ठारह हो गया। भाई दोनों में से अधिक है तो ये तो थ्री ए प्लस अट्ठारह जो है अधिक है तीसरे कोण का माप, तो ये जो टोटल जो है एक सौ अस्सी होते हैं, तो थ्री ए बराबर कितना हो जाएगा, ये हो गया एक सौ बासठ, वन सिक्सटी टू हो गया, और थ्री से काटा पाँच और चार चौवन आया। ए का मान कितना आया चौवन, इसने पूछा है तो क्या है तीसरे कोण का माप कितना है, चौवन तो ये है ही और अट्ठारह ज्यादा था इसने, आठ चार बारह का दो अस्सी लगी एक, ये सेवेंटी टू। आपका आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों। दसवें का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर। वापस देखिए, इसने कहा पहले दोनों ये कोण बराबर है, तो मैं बी क्यों लूं, इसको ए ही ले लेता हूं। फिर उसने कहा तीसरा जो कोण है वो पहले वाले कोण से अट्ठारह अधिक है, तो तीसरा भी ए ले लो और उसमें अट्ठारह जोड़ दो, अधिक हो गया, तो ये कितना हो गया तीन ए प्लस अट्ठारह हो गया। और त्रिभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी होता है, तो एक सौ अस्सी लिख दिया, अट्ठारह इसमें से घटाया एक सौ बासठ आया, तीन से भाग दिया एक सौ बासठ में तो चौवन आया। अब इसने कहा अट्ठारह अधिक था तो अट्ठारह जोड़ दिया, बहत्तर हो गया, आपका उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ दोस्तों। एक त्रिभुज के तीन कोणों में से एक कोण सबसे छोटे कोण का दुगुना है। इसने कहा तीन कोण है, ए है, बी है और सी है। सबसे छोटा मान लेता हूं मैं ए को, सबसे छोटे कोण का दुगुना है, एक कोण जो है वो दुगुना है, ये लो टू ए हो गया, क्यों इसको ए ले लो, ये टू ए ले लो। फिर इसने कहा दूसरा कोण सबसे छोटे कोण का तिगुना है तो ये थ्री ए है, तो ये हो गया तीन दो पांच और एक छह, सिक्स ए बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, छह से जब जाएगा तीन जीरो तीस डिग्री, तो ए बराबर कितना आया तीस डिग्री आ गया। तो सबसे छोटा कोण कितना है, आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ए का मान ही चाहिए था, सबसे छोटा ए ही है, वो तीस डिग्री हो गया दोस्तों। चलते हैं अगले सवाल की तरफ दोस्तों। किसी त्रिभुज का प्रत्येक कोण शेष दो कोणों के योग से कम है, ऐसा त्रिभुज। आप खुद सोचिए, जब मैंने ये कहा, मैं ये प्रैक्टिकली बता रहा हूं आपको, ये साठ हो, ये सत्तर हो और ये सत्तर और ये हो गया पचास। अब इसने बोला कि दो कोणों का योग योग से कम है, तो साठ और सत्तर से ये कम है, साठ और पचास से भी सत्तर कम है, और सत्तर और पचास से भी साठ कम है। मतलब ये कौन सा कोण है, जब नब्बे से कम होता है, नब्बे डिग्री से कम होते हैं सभी कोण ए बी और सी, तब ये होता है, इसे कहते हैं न्यून कोण त्रिभुज। कौन सा कोण, जब नब्बे डिग्री से कम होते हैं तो न्यून कोण त्रिभुज कहते हैं। ये बात ध्यान रखना, और ये तभी होगा जब दो कोणों का योग जो है, योग से दो कोणों के योग से एक कोण कम होगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। किसी त्रिभुज का एक कोण शेष दो कोणों के योग के बराबर है, ये लो, मैं अगर ये 90 डिग्री का बना देता हूँ, ये 90 डिग्री हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ये 50 डिग्री मान लेते हैं, ये 40 डिग्री मान लेते हैं, तो ये क्या है, दोनों 90 हो गए, ये भी 90 है, तो समकोण होगा। कौन सा त्रिभुज होगा, समकोण त्रिभुज होगा। ये ध्यान रखें, समकोण में दो कोणों के योग के बराबर होता है, न्यून कोण में दो कोण अधिक होते हैं और अधिक कोण में कम होते हैं। ये देखिए, किसी त्रिभुज का एक कोण से इस दो कोणों के योग से बड़ा है, कोई एक बड़ा है तो ये हो गया अधिक कोण त्रिभुज। दोस्तों तीनों बातें हैं, थ्योरी है, आपको डायरेक्ट याद करनी है, इसमें कुछ भी सॉल्व करने लायक नहीं था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह करते हैं दोस्तों। त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी को डी तक बढ़ाया गया, यदि त्रिभुज एबीसी 30 डिग्री तथा एसीडी 110 डिग्री है तो बीएसी, अपन को ये वाला कोण बताना है। दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कि जो बाहरी कोण होता है, बाहरी कोण होता है वो अंतः दो कोणों का योग होता है। जब ये 30 है और ये योग है तो इसके 30, 30 में कितना जोड़ूं ये वाला कि ये 110 हो जाए, 110 में से 30 घटा लेते हैं तो कितना आ जाएगा, 80 डिग्री आ जाएगा। आपका सीधा उत्तर, कुछ नहीं करना था इसमें, पेन चलाने की जरूरत नहीं थी। अगला देखते हैं दोस्तों, किसी भी त्रिभुज में बाहर, बाहरी कोण जो होता है या बाह्य कोण जो होता है वो अंतः दो कोणों का योग होता है, आमने सामने वाले अंतः दो कोणों का योग होता है, ये बात ध्यान रखें। इसमें देखें त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी को बाईं और डी ई बढ़ाया गया, अपन को बीएसी निकालना है, बीएसी निकालना है। आपको पता है ये 110 है तो ये कितना हो जाएगा, 70 डिग्री हो जाएगा। जब ये 120 है तो ये कितना हो जाएगा, ये 60 डिग्री होगा। ये दोनों 60 और 70 130 है तो ये अपने आप ही कितना हो जाएगा, 50 डिग्री हो जाएगा। आपका उत्तर कितना आ गया, ऑप्शन नंबर सी हो गया। बस सिंपल, क्योंकि तीनों कोणों का योग 180 होता है तो मैं क्या करूंगा, 60 और 70 को माइनस कर लूंगा 180 में से, मेरा 50 उत्तर आ जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। दी गई आकृति में, अगला सवाल देखिए, दी गई आकृति में बी ए सी, दी गई आकृति में बी ए सी 40 है, ए सी बी 90 है, बी ई डी 100 है, तब बी डी ई बताना है। अपन को क्या बताना है, बी डी ई, ये वाला कोण बताना है। आपको पता है दोस्तों ये 90 है तो ये भी कितना होगा, 90 डिग्री होगा। ये 90 कब होगा, जब ये 40 है तो ये 50 होगा तब होगा। जब ये 50 है, ये 100 है तो 150 हो गया, तो ये अपने आप ही कितना हो गया, क्योंकि इस वाले त्रिभुज की बात करूं, इस वाले त्रिभुज की बात करूं मैं, ये 100 है दिया हुआ, ये 50 है तो ये कितना हो जाएगा, ये 30 हो जाएगा। और आपका उत्तर यही तो पूछा था आपसे, 30। आपका आंसर कौन सा, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, बी ए सी 30 डिग्री दिया हुआ है, ए बी सी 50 डिग्री दिया हुआ है, तो जब ये दोनों दिया है 30 50 तो ये कितना हो गया, 80 हो गया। आपको बताना कौन सा है, आपको बताना ए ई डी, ए ई डी, कोई बात नहीं, जब ये 80 है तो ये 25 है तो 105, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 75, ये 75 डिग्री हो जाएगा। या फिर आप यूं भी कर सकते थे, ये पूरा कितना हो जाएगा, ये 105 हो जाएगा, तो ये 105 मतलब ऑप्शन नंबर सी। क्यों, इन दोनों अंतः दो अंतः कोणों का योग है, ये बाहरी कोण होगा।
ये वाले दो अंतः कोणों का योग जो है ये बाहरी कोण होगा। ये बात आपको समझनी थी दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अगला उन्नीसवां सवाल नंबर उन्नीस देखते हैं दोस्तों। दी गई आकृति में एबीसी में सीबी को डी तक बी ए ई को बढ़ाया गया। ए बी डी एक सौ तीस डिग्री है दोस्तों तथा सी ए बी अस्सी डिग्री है, तो ए सी बी बताना है आपको, बताना है ए सी बी ये बताना है आपको। पता है दोस्तों कि ये क्या होगा, ये हो जाएगा पचास डिग्री, क्योंकि ये पूरा कोण कौन सा है, ये है, ये सरल कोण है। सरल कोण एक सौ अस्सी डिग्री का होता है, तो ये एक सौ तीस है तो ये बचा हुआ पचास होगा। जब ये पचास है तो इस कोण और इस कोण का योग ही तो ये बाहरी कोण है, तो ये कितना हो जाएगा, तीस डिग्री हो जाएगा। आपका आंसर आ गया तीस डिग्री दोस्तों। आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दी गई आकृति में बी डी परपेंडिकुलर है ए सी पर, ठीक है जी। सी ए ई तीस डिग्री है, सी ए ई तीस डिग्री है, सी बी डी चालीस है, तो ए ई बी बताना है, ए ई बी, ए ई बी ये वाला कोण अपन को बताना है। आप खुद सोचिए दोस्तों, अगर मेरे को ये मिल जाए, ये इसने कितना दे रखा है, देखिए ये दे रखा है नब्बे डिग्री। जब ये नब्बे डिग्री है, ये चालीस डिग्री है, तो ये भी कितना हो जाएगा, ये पचास डिग्री हो जाएगा। ये वाला कितना हो जाएगा, पचास डिग्री हो जाएगा। आपको पता है दो अंतः कोणों का योग पचास और तीस कितने होते हैं, अस्सी। ये बाहरी कोण है इसके लिए, तो ये कितना हो जाएगा, अस्सी डिग्री हो जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं दोस्तों ये आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा आपको ये वाला वीडियो। बीस सवाल अपन ने इस वीडियो में देख लिए हैं दोस्तों, बाकी सवाल अपन अगले वीडियो में देखेंगे दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए जोश और जुनून के साथ। आज अपन ने ज्यामिति के त्रिभुज शुरू कर दिए हैं दोस्तों और जल्दी अपन खत्म करेंगे दोस्तों। आप शेयर करते रहें, लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें और इसी तरह अपना प्यार हमारे इस चैनल पर बढ़ाते रहें और अपने इस परिवार को बड़ा बनाते रहें दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। फिर मिलेंगे।